नमस्कार, मैं तृप्ति और आप देख रहे हैं The Newswala Network. शिक्षा विभाग में एलटी और प्रवक्ता कैडर में बम्पर तबादलों से अतिथि शिक्षकों की नौकरी भी खतरे में आ गई है। अतिथि शिक्षकों के पदों को रिक्त न माने जाने की वजह से कई परमानेंट शिक्षकों की तैनाती उनके पद पर हो गई है। व्यवस्था के अनुसार परमानेंट शिक्षक के आने पर अतिथि शिक्षकों को हटना पड़ता है। माध्यमिक अतिथि शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष आशीष जोशी का कहना है कि पूर्व में कई बार सरकार ने वादा किया था कि अतिथि शिक्षकों के पदों को रिक्त माना जाएगा, लेकिन अतिथि शिक्षकों के लिए इस नियम को लागू नहीं किया गया, जिसके बाद अब अतिथि शिक्षकों को लगातार हटना पड़ रहा है। हाल ही में तबादला सत्र के दौरान बेसिक से एलटी में प्रमोशन, सामान्य और अनुरोध के आधार पर तबादले और आचार संहिता के दौरान रोके गए तबादले आदेश बहाल होने से बड़ी संख्या में तबादले हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश के विभिन्न माध्यमिक स्कूलों में 3500 से ज्यादा अतिथि शिक्षक काम कर रहे हैं। तबादला प्रमोशन को लेकर आशीष जोशी बताते हैं कि तबादला प्रमोशन की वजह से 1000 से ज्यादा अतिथि शिक्षकों के सीधा साधा प्रभाव सीधा सीधा प्रभावित होने की आशंका है। अतिथि शिक्षक दुर्गम क्षेत्रों में लंबे समय से सेवाएं दे रहे हैं। जिन पदों पर अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं उन्हें रिक्त की श्रेणी से हटाया जाना चाहिए। हर बार नई नियुक्ति या ट्रांसफर से समस्या बनी रहती है। वहीं मामले को लेकर महानिदेशक शिक्षा बंसीधर तिवारी का कहना है कि वर्तमान में केवल ट्रांसफर किए गए हैं, इसलिए पर्याप्त संख्या में पद रिक्त हैं। सभी अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि यदि किसी अतिथि शिक्षक के हटने की स्थिति आती है तो उन्हें दूसरे स्कूल में समायोजित कर दिया जाए। गौरतलब है कि Dhami Sarkar ने चुनाव से पहले कैबिनेट बैठक में अतिथि शिक्षकों का मानदेय बढ़ाने का फैसला किया गया था। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया था प्राथमिकता के आधार पर अतिथि शिक्षकों की गृह जिलों में तैनाती की जाएगी। साथ में यह भी फैसला किया गया था कि उनके पदों को खाली नहीं माना जाएगा। सरकार के इस फैसले से प्रदेश में 4000 से अधिक गेस्ट टीचरों को बड़ी राहत मिली थी, लेकिन अब गेस्ट टीचरों को हटना पड़ रहा है। इस खबर पर आपका क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स पर लिखिए और देखते रहें The Newswala Network. धन्यवाद।